आज मैं आपके साथ गूश की देशी की एक शेयर करने जारी हूँ, मुझे बहुत पसंद है, इंशल्ला आपको भी बहुत जादा पसंद आएगी, वह है उरद गूश, इसके लिए मैंने क्या क्या ले लिया, यहाँ पे मैंने हाफ केजी बीग का गूश ले लिया है, आदा क ले लिया है, यह ले लेस्टों प्यास मैं आप हिस्ट लिया है और चार पांच लेके जवश ले दनिया पाउडर और नमक इसमें मुझे डालना है लगभग 100 ग्राम तक तेल तेल डाल दिये इसको डालें अच्छे से मिक्स करें हलका सा पानी दाल दिये इसमें और फिर इसको गोष्ट पे नॉर्मल पर रख दूँए उसके बाद इसे थोड़ी दिर बाद डाउन पर कर दूँए लगभग आदे गंटे तक हमें गोष्ट को भूनना है थोड़ा सा पानी जाएगा इसमें बस और आदे गंटे के लिए इसे गैस पर देख सकते हैं मसाला अलग और तेल अलग होगे लेकिन अभी भी इसमें हल्की सी हल्डी की स्मयल आ रही है तो अब हमें इते और घूमना है रखते दंड़म लग हमां को सब्सक्राइब हमारा अच्छे से गल चुका है बुन भी चुका है अब मैं इसमें सीटी लगा रहे ह इसी कुकर में हम यह उरड डालेंगे सारो उरड इसमें डालेंगे इसमें पानी हरी मिर्च कटावा अद्रक तेज पत्ता हल्की सी हल्दी और हल्की सी मिर्च डालके इसे गैस पर रखते में तीन सीटी आने के लिए कुकर मैंने यहां गैस पर रखते है अभी इसका फ्लेम हाई है इसमें एक सीटी आने के बद मैं इसे डाउन कर दूंगी दो सीटी से डाउन पर लगाऊंगी उरत खोल के देख लेते हैं उरत गले है या नहीं अभी तक तीन सीटी में उरत अल्मूस्ट गल चुके हैं बहुत अच्छे से कि उरद को हम रई की मदद से हलका से मेश कर लेंगे थोड़ा से मेश करना है जादा मेश नहीं करना है कि उरद मेश हो जाएंगे और पुछ साबत रह जाएंगे साबत अरद लिए अच्छे से मेश कर लेंगे हमारे उरद मेश हो जगे बहुत अच्छे से पानी डालेंगे अब इसमें थोड़ा सा पानी डालके लगभग जब्रामे शोर्बर रखना है इसमें पानी डालके सारा मसाला तेल वेल भी इसमें छोटाके इसमें डालेंगे अच्छे से डालके इसे चला देंगे इसे निक्स कर दो अच्छे से इसे गैस पर रखके एक खौल लगए अच्छे से अब इसमें मेरा जो गरम मसाला मैंने घर में ही पीसा है थोड़ा सा वो डाल दूंगे इसमें डालने के बाद इसे एक खौल लगाने के लिए और छोट दूंगे गैस पर ही हमारे उरत अलमोस्त तयार हो चुके हैं यहां मैंने इसे हरे धनिया से गार्निश कर लिया है मैंने एक पैन में प्यास डालके हलकी सी ब्राउन होने रखती है यह ब्राउन हो जाएगी म कर मादूख गरमा गरम सर्फ कर लींगे यहाहा मैंने एक बाउ ले लिया इसमें मैं सर्फ कर लूंगी मैंने बुन वो बुनाबवा अक-dेश-पैस सार्म गरमा गरम आप इसे रोटी के साथ यह साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे उरदगोश तेयार हो चुक्त है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें अल्ला आफिस